Hello friend, welcome back to channel. तो आज इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ किस तरह Windows 10 से Windows 11 में आप अपग्रेड कर सकते हैं। कोई भी बूटेबल पेन ड्राइव की रिक्वायरमेंट नहीं है। विदाउट लूजिंग योर डाटा आप Windows 11 इजीली इंस्टॉल कर सकेंगे और unsupported pc में भी आप इजीली इंस्टॉल कर सकेंगे। तो चलिए देखते हैं ये सब कैसे कर सकते हैं। तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो.
तो फिर ये मैं देखिए मेरे Windows 10 का 11 प्रो वर्जन है, तो इसमें मैं Windows 11 upgrade करूँगा। तो मैं यहाँ पे ब्राउज़र पे ओपन कर लिया हूँ माइक्रोसॉफ्ट का ऑफिशियल Windows 11 ISO file download करना होगा। तो यहाँ पे मैं ISO फाइल डाउनलोड करता हूँ, 64 बीट डाउनलोड करना होगा। चलिए मैं 64 बीट डाउनलोड करता हूँ। तो फिर ये देखिए डाउनलोड हो गया है। डाउनलोड होने का इसे माउंट कर लेना है। माउंट करके देखिए आपको ड्राइव में शो होगा, सी ड्राइव के अंदर। तो यहाँ पे मैं आपको इंस्टॉल करके दिखाता हूँ। देखिए इंस्टॉल नहीं होगा तो येस कर देता हूँ। तो मैं गेट करता हूँ, नेक्स्ट करता हूँ, चेकिंग कर रहा है। देखिए यहाँ पे ये प्रॉब्लम शो हो रहा है कि आपके pc में ये रिक्वायरमेंट नहीं है। तो चलिए अब इसमें इंस्टॉल करता हूँ। तो सिंपली आपको इसे कॉपी कर लेना है, जो मैंने माउंट किया है फाइल को, ISO फाइल को माउंट किया है, इसे कॉपी कर लेना है। कॉपी दिस pc में जाना है मुझे। सी ड्राइव में मैंने एक फोल्डर बनाया है, देखिए Windows 11 के नाम पे, इसमें पेस्ट कर देना आपको। ये टाइम लेगा और कॉपी हो जाएगा। उसके बाद आपको कमांड ओपन करना है CMD और रन है एडमिनिस्ट्रेशन करना है आपको, येस कर देना है। और ये कमांड आपको टाइप करना है विन स्लेट सेटअप, मैं डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कर दूंगा। और इसको आपको एंटर प्रेस करना है तो विंडोज़ स्टार्ट हो जाएगा इंस्टॉल होने के लिए। उसके बाद आपको येस करना है और एक्सपेक्ट करना है। यहाँ keep file and settings and apps को आपको टिक करना है, क्योंकि इससे आप बैकअप ले सकेंगे ईजिली जो भी आपके पुराने सिस्टम में है। और ये इंस्टॉल होने में तो कुछ टाइम लेगा। उसके बाद देखिए ये रीस्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए इसे इंस्टॉल होने देते हैं। तो फिर देखिए Windows 11 इंस्टॉल हो चुका है। मैं यहाँ पे आपको सिस्टम भी दिखा देता हूँ।
तो फिर ये रहा किस तरह Windows 10 से Windows 11 में आप इजीली अपग्रेड कर सकते हैं विदाउट लूजिंग योर डाटा और विदाउट बूटेबल पेन ड्राइव के। तो आई होप फ्रेंड ये इन्फॉर्मेशन आप सबको पसंद आया होगा। तो आपने फ्रेंड तक भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और कमेंट करके बताइए ये इन्फॉर्मेशन आप सबको कैसे लगा। तो वीडियो को एंड करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरह मैं टेक से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन इस चैनल पर लेके आते रहता हूँ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।